नमस्कार दोस्तों, गर्मी के दिन आ गया है और गर्मी के दिन में लू बहुत ज़्यादा चलती है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि इस व्यक्ति को लू लग गया है, जिसको इंग्लिश में sun stroke बोलते हैं। दोस्तों यह होता क्या है कि जब भी किसी इंसान को लू लगती है तो उसके शरीर का टेम्परेचर बढ़ जाती है। जब टेम्परेचर जब बढ़ जाती है तो शरीर का पानी कम हो जाती है, यानी पानी कम हो जाने के कारण क्या होती है, शरीर पर बहुत ज़्यादा क्षति पहुँचने लगती है। दोस्तों किस चीज़ पर ज़्यादा क्षति पहुँचती है, तो फर्स्ट में आपको क्षति पहुँचती है दिमाग पर, इसके बाद दोस्तों आपके लीवर, किडनी, हार्ट, मांसपेशी और नर्वस सिस्टम पर बहुत ज़्यादा इसका असर पड़ने लगती है, जिसकी वजह से तरह तरह के लक्षण दिखाई देने लगती है। दोस्तों वह कौन सा लक्षण दिखाई देती है इस वीडियो में हम आपको पूरा क्लियर बताएंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोग समझ सकें, और आप लोग का कोई भी क्वेश्चन हो किसी भी बीमारी के संबंधित आप लोग कमेंट बॉक्स और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, हम आपको मदद जरूर करेंगे। दोस्तों जब लू लगती है तो इसका बचाव कैसे किया जाता है ये भी हम आपको पूरा बता देंगे, कैसे आप लोग लू से बच सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा। लेकिन आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपको इम्यूनिटी जब कमजोर हो जाती है तो आपको लू लगने की संभावना बहुत ज़्यादा तेज हो जाती है। लू जो होती है दोस्तों 10 बजे से लेकर 12 बजे करीब में बहुत ज़्यादा तेज हो जाती है गर्मी के दिन में। वही क्या करती है कि इस पर जो है बहुत ज़्यादा गर्माहट होती है, जिसकी वजह से पूरा पानी सूख जाती है पूरा बॉडी को। ठीक है, तो उसी को लू लग जाता है आदमी को। ठीक है, तो उसी को क्या बोलते हैं, sun stroke बोलते हैं। ठीक है, तो इसका लक्षण क्या होती है, देखिए इसका जो लक्षण है, अगर आपको लू लगेगा तो इसका लक्षण क्या दिखाई देगा। फर्स्ट में हम बता रहे हैं कि आपको तेज बुखार आपको हो जाएगा। तेज बुखार का साथ साथ सर में भी बहुत ज़्यादा आपको दर्द महसूस होने लगेगा। इसके बाद दोस्तों आपको धड़कन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, सांसें फूलने लगेगी, ठीक है, चक्कर आपको आने लगेगा, BP low या हाई हो सकता है, यह सब लक्षण आपको दिखाई देने लगती है। लेकिन दोस्तों आप लोग एक बात याद रखिएगा, जब भी अगर आपको लू लगे, अगर आप बेहोश हो जा रहे हैं तो तुरंत आप डॉक्टर के पास जाकर इसको ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा देना चाहिए, क्योंकि वह किसी और सारे बीमारी की ओर इशारा करने लगती है। ठीक है, तो आइए दोस्तों अब हम लोग जानते हैं कि लू लगने पर क्या करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले कि अगर आप देखिए कि इस व्यक्ति को लू लगा है तो उसको यहाँ वहां पर ले जाइए जहां पर बहुत ज़्यादा क्या हो, छेहरा हो, यानी कि सूरज के प्रकाश ना हो, गर्मी वहां पर हवा ना हो, गर्म नहीं आता हो, वहां पर ले जाइए। वहां पर ले जाकर उसको अच्छा से रखिए, बर्फ होगा चाहे पानी होगा, उससे पूरा उसका देह हाथ पर सेकाई करिए। ठीक है, ब्रेन पर जो बुखार जब चढ़ता है तो इसको पट्टी मारिए। ठीक है, इसे पट्टी करके उसको उतारिए। अगर आप रूम में है तो रूम के खिड़की पूरा खोल दीजिए, इसके बाद एसी चालू कर दीजिए, कूलर है तो कूलर चालू करिए, पंखा है तो पंखा चालू कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि उसका शरीर का जितना गर्माहट हो वो बाहर निकल जाए। इसलिए दोस्तों लू लगने पर यह सब सबसे पहले करना चाहिए। ठीक है, आइए अब हम लोग जानते हैं कि लू लगने से हम लोग कैसे बच सकते हैं। ठीक है दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इससे बचना है लू लगने से तो करना क्या है, क्योंकि गर्मी के दिन आ गया है। ठीक है, इससे पहले कि आप एक गाढ़ा रंग के कपड़ा ना पहने, यानी कोई भी गाढ़ा का कपड़ा जो होता है सूती कपड़ा वह नहीं पहनना है, ठीक है। यानी कि एकदम जितने फीका पहनिएगा उतने आपके लिए फायदा रहेगा गर्मी के दिनों में। सूती के कपड़ा जितने गहरा रहेगा उतने क्या होगा कि सूरज के प्रकाश जो है आपके शरीर पर तेज से पड़ने लगेगा, ठीक है। यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस आपका होने लगेगा। इसके बाद बाहर जब भी निकलिए तो खाना खाकर निकलिए, ठीक है, खाली पेट आपको बाहर नहीं निकलना है। इसके बाद दोस्तों पानी जो है आप पी कर निकलिए, ठीक है, पानी जो है पी कर निकलिए, बोतल में पानी लेकर आप चलिए, ठीक है, पानी की कमी आप लोग होने मत दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि गर्म जगह पर आपको नहीं रहना, पर जहाँ पर गर्म जगह है और गर्म हवा चल रही है वहाँ पर आपको नहीं रहना है, ठीक है। अगर रहना भी है तो छाता उक ले लीजिए, ठीक है, और इसके बाद आप चलिए कपड़ा सर पर ले लीजिए, इससे क्या कि आपको लू नहीं लगेगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप लू से बचना चाहते हैं तो कच्चा आम ले लीजिएगा, ठीक है। उस आम को क्या करिएगा कि शाम को पका दीजिएगा आग में, पकाकर इसके बाद उसको निकाल कर और पानी में डाल दीजिएगा उसको गर्मी निकलने के लिए। जब गर्मी निकल जाएगा तो उसको सुबह पहर, ठीक है, उसको छिलकैया हटाकर उसको शरबत बना देना है, थोड़ा सा मिश्री डालकर, ठीक है। मिश्री जब डाल दीजिएगा स्वाद अनुसार, इसके बाद उसको आप पीने लगिएगा। ऐसे आप पीजिएगा तो आपको लू लगने का चांस नहीं रहेगा। इसके बाद आपको लू भी नहीं लगेगा, शरीर का इम्यूनिटी भी बूस्ट रहेगा। अगर इम्यूनिटी कमजोर है तो लू बहुत जल्दी अटैक कर जाती है। साथ में आप चाहिएगा तो नींबू पानी भी आप पी सकते हैं, यह भी जो है दोस्तों शरीर को ठंडा रखने का काम करती है। तो नींबू पानी भी एक गिलास सुबह एक गिलास शाम को पी सकते हैं। ये गर्मी के दिन में आप पीबे करिएगा तो बहुत फायदा आपको दिखाई देने लगेगा, आसान स्ट्रोक से आप बचा रहिएगा। धनिया और पुदीन के पत्ते को भी आप जूस बनाकर उसको पी सकते हैं। तो धनिया के पत्ता और पुदीन का पत्ता ले लीजिए, उसको मिक्सी में आप पीस कर उसको जूस बना लीजिए, जूस बनाकर पीजिए। इससे क्या होगा कि आपको लूक नहीं लगेगा, इम्यून सिस्टम भी मजबूत होगा, शरीर को ठंडक भी रहेगा, क्योंकि यह तसीर में जो है दोस्तों ठंडा रहता है। इसके बाद प्याज खाने से ना दोस्तों ये भी इससे भी आपको क्या होता है कि sun stroke नहीं लगती है, इसलिए प्याज आप लोग जरूर खाइएगा गर्मी के दिन में, ठीक है। प्याज जितने खाइएगा उतने आपको लू लगने का चांस नहीं रहेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, आप लोग इतना जरूर करिएगा, ठीक है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।